बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः की गणित और इसमें हमने अपना तीसरा अध्याय जो कि है संख्याओं के साथ खेलना प्रारंभ कर दिया है और इसमें हमने प्रश्नावली 3.1, 3.2 और 3.3 के सभी प्रश्नों को हल कर लिया है विभिन्न प्रकार के टॉपिक्स को पढ़ते हुए। अब हम प्रश्नावली 3.4 के प्रश्नों को हल कर रहे थे जिसमें हमने एक से लेकर के चार तक प्रश्नों को पूर्व में हल कर लिया है। अब हम पढ़ने वाले हैं पांचवा प्रश्न जो कि हमारी सहअभाज्य संख्याओं पर आधारित है। तो देखते हैं ये सवाल क्या है। पांचवा सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं सहअभाज्य संख्याएं? तो सहअभाज्य संख्याएं याद कीजिए, वो दो संख्याएं होती हैं, ठीक है। सहअभाज्य संख्याओं के लिए शर्त क्या होती है, हमें दो संख्याएं होती हैं और उनमें भी क्या होता है, उन दोनों में सार्वगुणनखंड केवल एक होता है, ठीक है ना। तो सहअभाज्य संख्या दो संख्याएं जिनमें केवल एक ही सार्वगुणनखंड होता है, सहअभाज्य संख्याएं कहलाती है। तो हमें क्या करना होगा, हमें ये A B C D E F कुल जो छह प्रश्न दिए गए हैं, इन छह प्रश्नों में सभी दोनों संख्याओं के गुणनखंड निकालने होंगे। फिर उन गुणनखंडों में से हमें क्या करना होगा, सार्वगुणनखंड ढूंढना होगा। और अगर सार्वगुणनखंड हमारा केवल एक निकल कर आया तो हम कह देंगे सहभाज्य संख्या है, और अगर एक के अतिरिक्त कोई संख्या आ गई तो हम कहेंगे ये सहभाज्य संख्याएं नहीं है, ठीक है ना। तो हम चलते हैं सवाल नंबर पांचवें के ए पर, जो कि है 18 और 35 के हमें बताना है कि ये सहभाज्य संख्याएं हैं या नहीं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, गुणनखंड निकालेंगे। तो 18 के गुणनखंड के लिए याद कीजिए, हम चूंकि पूर्व में बात कर चुके हैं, गुणनखंड के लिए हम देखते हैं किस संख्या का पूरा पूरा भाग जाता है। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दी जिसमें हमने गुणनखंड कैसे निकाले जाते हैं के बारे में चर्चा की थी, तो आप बेहतर रहेगा उस वीडियो को वापस जाकर के देखें और हमारे साथ जुड़ें। वैसे थोड़ा बहुत रिवीजन तो हम साथ साथ में करते चलेंगे। तो एक और 18 जो कि हमेशा ही कोई भी संख्या होती है तो उसके गुणनखंड एक और वह संख्या तो होती ही है, ये तो हम बात कर चुके हैं ना। इसके अलावा और किस किस का पूरा पूरा भाग जाता है, बिल्कुल दो का भाग नौ दफ़ा जाएगा, तीन का भाग छः दफ़ा जाएगा, चार के पहाड़े में अठारह आता नहीं, यानी कि चार का पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा, पाँच का तो जाना ही नहीं है, फिर छः का भाग जाएगा हमारा तीन दफ़ा, और संख्या ऐसे में उलटने लग गई। तो हम ऐसे में क्या करेंगे, यू टर्न लेंगे, और यू टर्न से निकल के आया हमारे पास अठारह के गुणनखंड एक, दो, तीन, छः, नौ और अठारह, ठीक है ना। और अब हमें पैंतीस के गुणनखंड निकालने होंगे, तो पैंतीस के गुणनखंड में एक और पैंतीस तो होने ही है। उसके अलावा कौन सी संख्या का पूरा पूरा भाग जाता है, बिल्कुल पाँच के पहाड़े में सात दफ़ा आता है, और इसी प्रकार से सात के पहाड़े में पाँच दफ़ा आने पर हम समझ गए कि अब संख्या उलटने लगी है, तो गुणनखंड हमारे केवल ये चार ही रहने वाले हैं, जो कि है एक, पाँच, सात और पैंतीस, ठीक है ना। और अब हमें क्या करना है, अब हमें इनके सार्वगुणनखंड ढूंढने हैं। सार्वगुणनखंड का मतलब वह गुणनखंड जो दोनों में कॉमन है, उभयनिष्ठ है, ठीक है ना। और इसके बारे में भी हम पूर्व में बात कर चुके हैं। तो आप देख पा रहे हैं केवल एक ही है जो दोनों के गुणनखंड में पाया जा रहा है। तो हमारे पास उत्तर क्या आएगा कि 18 और 35 के सार्वगुणनखंड कौन हुआ, एक। और जैसे ही सार्वगुणनखंड एक हुआ तो ये संख्याएं सहअभाज्य संख्याएं होगी। तो अतः 18 और 35 संख्याएं सह अभाज्य हैं। आ रही है ना बात समझ में? तो अब चलते हैं हमारे बिंदु बी पर, जिसमें है संख्या पंद्रह और सैंतीस। तो पहले पंद्रह के गुणनखंड और सैंतीस के गुणनखंड। तो पंद्रह के गुणनखंड अब हम सीधा ही करेंगे, एक और पंद्रह, तीन और पाँच, ठीक है ना। और फिर चूंकि रिपीट होगा पाँच और तीन, तो हमारे पास कुल चार ही इसके गुणनखंड होने वाले हैं। अब सैंतीस चूंकि हमारा क्या है, सैंतीस हमारा अभाज्य संख्या है, और अभाज्य संख्या के गुणनखंड तो केवल दो ही होते हैं। कौन कौन से दो? एक और वो खुद संख्या जो कि यहाँ पर सैंतीस है, तो उसका गुणनखंड सैंतीस ही होगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, बिल्कुल अब हमें इनमें से सार्वगुणनखंड ढूंढना है, अर्थात जो दोनों में है, और दोनों में क्या है, केवल एक है। तो हम समझ गए कि ये भी संख्याएं क्या हैं, सह अभाज्य संख्याएं हैं, सह अभाज्य। चलते हैं हमारे अगले बिंदु पर, जो कि है बिंदु सी। तीस और चार सौ पंद्रह, देख पा रहे हैं चार सौ पंद्रह थोड़ी सी बड़ी संख्या है, पर खैर हम करेंगे कोशिश। तीस के गुणनखंड तो वही एक और तीस, दो और पंद्रह, ठीक है, यहाँ पर, और दो के बाद किसका भाग जाएगा, बिल्कुल तीन का भाग जाएगा दस दफा, याद है ना आपको। और चार का भाग जाएगा नहीं, पाँच का, पाँच का छह दफा जाने वाला है, अर्थात पाँच का भाग छह दफा जाने वाला है। कुछ याद आ रहा है ना? देखिए हमने इस सारी बात कर चुके हैं, याद करें अगर आप, मैं एक बार और बता देती हूँ। दो गुना पंद्रह, तीन गुना दस, पाँच गुना छः और छः गुना पाँच, रिपीट होना शुरू हो गया ना, तो यहीं से हमारा यू टर्न हो जाएगा, अर्थात एक दो तीन पाँच छः दस पंद्रह तीस, यही सब लिखा ना मैंने, ठीक है। अब बात करते हैं चार सौ पंद्रह की, तो चूंकि इसमें स्पष्ट दिख रहा है पीछे का स्थान पे क्या है, पाँच, तो पाँच का भाग तो निश्चित तौर पे जाएगा ही, और यहाँ पर भी हमें पाँच दिखाई दे रहे हैं, तो इससे क्या निष्कर्ष निकला, बिल्कुल ये सहअभाज्य संख्याएं नहीं है, पर एक बार लिख देते हैं। तो चार सौ पंद्रह के गुणनखंड क्या हुआ, एक और चार सौ पंद्रह तो होना ही है, ठीक है ना। और इसके अलावा किसका भाग जाएगा, दो का तो नहीं जाएगा क्योंकि पीछे पाँच है, पाँच चार नौ और एक दस, तीन का भी नहीं जाएगा, तो सीधा किसका भाग जाएगा, पाँच का। और वो तो हम पहले ही बात कर चुके हैं कि पाँच का भाग तो निश्चित तौर पे जाना ही है। पाँच अठे चालीस और उतरा हासिल का एक, शेष रहा एक, ऊपर से उतर के आया पाँच, और ये बन गया पाँच तिया पंद्रह, अर्थात तिरासी दफ़ा भाग जाने वाला है। तो ये तो इसके गुणनखंड होने ही हैं। उसके अलावा हम अगर कोशिश करें तो गुणनखंड हो सकते हैं, वैसे संभावना बहुत कम है, ठीक है। आप करके देख लीजिएगा, क्योंकि काम को हमें लंबा करने से कोई मतलब नहीं, जब हमें स्पष्ट दिख रहा है कि इनके सार्वगुणनखंड अर्थात जो दोनों में मिल रहा है वो कौन-कौन है, वो मिल रहा है हमें एक भी मिल रहा है और हमें पाँच भी मिल रहा है। इस पाँच ने क्या किया, इसके सह अभाज्य बनने पे रोक लगा दी। आ रही है ना बात समझ में? तो सार्वगुणनखंड क्या हुआ, एक और पाँच तो दिख ही रहे हैं, ठीक है। तो ये दोनों संख्याएं क्या हुई, सह अभाज्य संख्याएं नहीं है, तो ये संख्याएं सह अभाज्य नहीं है, ठीक है।
नहीं नहीं है। थोड़ा सा इसको और साफ लिख देते हैं। वैसे तो आप समझ ही गए होंगे कि ये क्या लिखा हुआ है, फिर भी इसको मैं जगह कम है तो नीचे लिख देती हूँ, नहीं है। ठीक है, अब चलते हैं हमारे डी बिंदु पर जो कि है सत्रह और अड़सठ। अब हमें सत्रह और अड़सठ पर पे हमें गुणनखंड और फिर सर्वगुणनखंड ढूंढना है। तो सत्रह चूंकि फिर से हमारे पास कैसी संख्या आ गई, अभाज्य संख्या आ गई, तो इसके केवल दो ही गुणनखंड होंगे, कौन कौन से, एक और स्वयं सत्रह। ठीक है ना, इसके अलावा तो और किसी में भाग नहीं जाता ना सत्रह का। तो अब अड़सठ की बात करते हैं, चूंकि पीछे आठ है तो समझ में आ रहा है कि इसमें दो का भाग तो जाना ही है, तो एक और अड़सठ तो होना ही है। उसके अलावा किसका भाग जाएगा, दो का भाग जाएगा, कितनी दफ़ा, चौंतीस दफ़ा। आ रही है ना बात समझ में। और चूंकि पीछे आठ और छः को जोड़ा तो कितना आया, चौदह, तो चौदह में तीन का भाग नहीं जाएगा, फिर किसका भाग जाएगा, बिल्कुल चार का जाएगा, और चार का भाग जाएगा सत्रह दफ़ा। ठीक है, और अड़सठ पाँच का नहीं जाने वाला, छः का नहीं जाएगा, और छः के बाद सात का भी नहीं, आठ का भी नहीं, और आठ के बाद नौ का भी नहीं, दस का भी नहीं, सीधा मेरे हिसाब से सत्रह ही जाएगा, बिल्कुल यही गुणनखंड होने वाले हैं। तो अब हमें क्या करना है, बिल्कुल हमें इसमें से कॉमन ढूंढने हैं, यानी कि सार्वगुणनखंड ढूंढने हैं। तो आप देख पा रहे हैं एक भी है और सत्रह भी है, क्योंकि हमें सत्रह दिख गया तो अतः इसके गुणनखंड क्या हुए, एक और सत्रह। तो अब ये कैसी संख्या है, सहभाज्य है नहीं है। जैसे ही सत्रह अतिरिक्त जुड़ गया, यह सहभाज्य संख्याएं नहीं है, नहीं है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट बिंदु पर जो कि हमारा है ई, 216 और 215। अगर हम ध्यान से देखें तो ये लगातार संख्या है, पहले 215 आता है फिर 216 आता है। अगर ऐसा आता है तो आप मान के चलें ये सहभाज्य होगी, लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे, हम तो हमारा काम करेंगे। ऐसा क्यों होगा कि ये सहभाज्य होंगी? कारण ये कि जब भी लगातार दो संख्याएं होंगी उसमें से एक विषम होगी और एक सम होगी, ठीक है ना। और सम और विषम में क्या होता है, निश्चित तौर पे समझ में आ रहा होगा ना कि ऐसे में कुछ भी उनमें कॉमन नहीं निकलने वाला। फिर भी हम 216 के गुणनखंड कुछ एक निकाल लेते हैं। तो शुरुआत करेंगे एक से, क्योंकि 216 होने वाला है, और चूंकि पीछे 6 है तो दो का भाग तो जाना ही है। कितनी दफ़ा जाएगा, 108 दफ़ा जाएगा, ठीक है। और 6 सबको जोड़ लेते हैं, 6 7 8 9, तो 9 आ रहे हैं अंकों का ही होगा, इसका मतलब 216 में 3 का भाग जाएगा। तो भाग दे के देख लेते हैं, 3 का भाग दिया, तीन सात इक्कीस, और फिर छः, तीन दूनी छः, ठीक है ना, तो बहत्तर दफ़ा गया। तो 3 और क्या हुआ? बहत्तर। अब 216 में आपको याद होगा हम चार के विभाज्यता के नियम में अंतिम दो में भाग देते हैं। चूंकि 16 में चार का भाग जा रहा है तो 216 में तो निश्चित तौर पे चार का भाग जाएगा ही, ठीक है ना। याद आ रहा है ना विभाज्यता नियमों का हमें कितना फायदा हो रहा है। तो चार पंजे बीस और यहाँ बच गया सोलह, और जो कि चार चौक सोलह, हमने तो कहा ही था भाग निश्चित तौर पे जाएगा। तो ये आया चार, और चार का भाग कितने दफ़ा गया? चौवन दफ़ा गया, ठीक है। तो और भी इसके गुणनखंड मिल जाएंगे, ठीक है ना, अगर हम प्रयास करें तो। लेकिन पहले हम एक बार 215 को ले लेते हैं। तो यहाँ पर पे 215 को ले रहे हैं, तो ये याद रखिएगा, यहाँ पर पे इसको थोड़ा और साफ लिख लेते हैं। एक, दो, तीन, चार और बीच में हो सकते हैं, फिर यहाँ पे है चौवन, बहत्तर, एक सौ आठ और दो सौ सोलह, ठीक है ना। तो ऊपर वाले को हम ये एक्स्ट्रा है, वैसे भी बहुत क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा बीच में मिक्स हो रहा है, गलती होने की संभावना ज़्यादा रहती है, होती है ना। तो ऐसे में ये अपने पास में किसके आगे गुणनखंड, 216 के आगे। भाई सम संख्या है तो निश्चित तौर पे गुणनखंडों की संख्या ज़्यादा हो सकती है, और वो भी बड़ी संख्या है सम संख्या। तो अब बात करते हैं हम किसकी, अब हम बात करते हैं 215 की, और इसमें भी पीछे का अंक क्या दिखाई दे रहा है, पाँच, तो पाँच का भाग तो जाना ही है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं एक से, और अंतिम क्या होने वाला है 215। और तीन के लिए अगर हम बात करें तो पाँच और एक छः, सात, आठ, अंकों का योग कितना आया आठ, और आठ में तीन का भाग नहीं जाता है, अर्थात 215 में भी तीन का भाग नहीं जाने वाला। तो अब हम सीधा किसका भाग देने वाले हैं 215 में, बिल्कुल पाँच का भाग देंगे। 215 में जब हमने पाँच का भाग दिया तो पाँच चौक बीस और शेष पंद्रह और पाँच दिया पंद्रह, ठीक है। तो ये पाँच का भाग कितने दफ़ा गया, बिल्कुल तैंतालीस दफ़ा गया, ठीक है। और अगर हम करना चाहें, आप चाहें तो करके देख लेना, वैसे मुझे संभावना नहीं लग रही कि कुछ और भी गुणनखंड आपको मिलेगा। तो पहले इन्हीं में चेक कर लेते हैं, कुछ सार्वगुणनखंड दिख रहा है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो केवल एक ही इनमें सार्वगुणनखंड है। तो सार्वगुणनखंड क्या हुआ, एक, और एक आते ही सहअभाज्य संख्याएं, तो ये होगी सह अभाज्य, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे सवाल नंबर एफ पर, जो कि है इस सवाल का अंतिम सवाल, इक्यासी और सोलह। तो इक्यासी आप देख पा रहे हैं विषम संख्या है इकाई के स्थान पर, तो ये विषम संख्या हो गई, ठीक है ना। तो दो का भाग तो नहीं जाएगा, तो इक्यासी गुणनखंड में एक और इक्यासी तो होना ही है, ठीक है ना, और दो का भाग नहीं जाएगा। फिर तीन के लिए क्या करेंगे, बिल्कुल अंकों का योग करेंगे। तो अंकों का योग किया, आठ में एक जोड़ा तो कितना आया नौ, इसका मतलब इक्यासी में तीन का भाग जाएगा, ठीक है ना। तो तीन का भाग दिया, तीन दूनी छः, आठ में से छः गए दो और तीन सात इक्कीस, ठीक है ना। तो हम देख रहे हैं तीन का भाग कितनी दफ़ा गया, सत्ताईस दफ़ा, अर्थात इसका गुणनखंड तीन भी हो गया और सत्ताईस भी हो गया। आ रही है बात समझ में। और फिर चूंकि एक है तो चार का भाग तो जाएगा नहीं, पाँच का भी नहीं जाएगा, और छः के लिए हमने कहा था कि दो का भी जाना चाहिए और तीन का भी जाना चाहिए, अर्थात सम संख्या होनी चाहिए, और ये सम संख्या तो नहीं है। फिर सात की बात करें तो सात में भी नहीं जाएगा, क्योंकि सात के पहाड़े में सात दाया सत्तर होता है और फिर सतहत्तर होने वाला अगर हम ग्यारह दफ़ा ले तो, ठीक है। फिर आठ की बात करें तो आठ दाया अस्सी और ठीक आगे का है, जबकि अट्ठासी जाना चाहिए, ठीक है। फिर बात करते हैं नौ की, तो नब्बे नब्बे इक्यासी, चूंकि संख्या रिपीट होने लगी नौ में नब्बे, ठीक है ना, नाइन इंटू नाइन, अर्थात संख्या रिपीट भी हो रही है, तब भी हम जानते हैं कि संख्या आगे और इसके गुणनखंड नहीं होने वाले। तो यहाँ पर पे क्या आएगा, नौ, अर्थात इक्यासी के केवल ये पांच ही गुणनखंड होने वाले हैं, जो कि एक नौ एक तीन नौ सत्ताईस और इक्यासी। अब सोलह के गुणनखंड की बात करते हैं, तो सोलह के गुणनखंड एक और सोलह, ठीक है। और किसका भाग जाएगा सोलह में, बिल्कुल दो का भाग जाने वाला है, और दो का भाग कितनी दफ़ा जाने वाला है, आठ दफ़ा, ठीक है ना। ये यू टर्न वाला काम आप खुद करिएगा, क्योंकि हम इसके बारे में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर चुके हैं। और सोलह में किसका भाग जाने वाला है, चार का भाग चार दफ़ा, सेम वही स्थिति होने वाली है। और ऐसे में हम जानते हैं जब स्थिति रिपीट होने लग जाते हैं अंक, तो हमें और ट्राई करने की आवश्यकता नहीं है, अर्थात इसके गुणनखंड यही होने वाले हैं एक दो चार आठ और सोलह। और अब हमें क्या करना है, अब हमें इनमें से सार्वगुणनखंड ढूंढने हैं, अर्थात कॉमन ढूंढना है। और कॉमन स्पष्ट तौर पे हमें केवल क्या दिखाई दे रहा है, एक दिखाई दे रहा है। और जैसे ही गुणनखंड सार्व हमारा एक प्राप्त हुआ, हम समझ गए कि ये संख्याएं क्या है आपस में, सह अभाज्य संख्याएं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये सहभाज्य संख्याओं पर आधारित कुल छः के छः प्रश्न अच्छे से समझ में आए होंगे। मिलते हैं नए वीडियो में अगले प्रश्नों के साथ, जुड़े रहिए। धन्यवाद।